नमस्कार किसान भाईयों आप सबका हर्दिक स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल ओल इंडिया पोटेटो फार्मर्स में किसान भाईयों आज 16 अपरेल 2023 रहेवार इस वीडियो में हम बात करेंगे आज के आलू के रेट के बारे में और मंडियों में कौनसी मंडी में आज क्या रेक्ट में आलू भी का है उसके बारे में बात करेंगे तो वीडियो पूरा देखें स्किप परके ना देखें किसान भाईयों अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सबस्वाइच जरूर करें और नॉटिक्वेशन बेल को ओन जरूर करें जिसकी वज़े से वीड दातर मंडियों में आज चुट्टी होती है लेकिन दो एक दो मंडी है जिसमें रहिवार को भी मंडी चालू रहती है उसमें प्रमुक मंडी की बात करें तो वह सूरत की आलू मंडी सूरत मंडी में आज पुखराज आलू 170 रुपय से लेके 230 रुपय 20 केजी के हिसाब से 20 किलो के हिसाब से आलू भिका है उसके बाद बात करें बात्सा आलू की सूरत मंडी में तो बात्सा आलू 200 रुपय से लेके 260 रुपया 270 रुपया 20 किलो के हिसाब से आज आलू भिका ह उसके बाद बात करें ख्याती आलू की तो ख्याती आलू 180 से लेके 225-230 रुपिया 20 किलो के इसाब से विक्री हुआ है तो किसान भायों यह जो सुरतमंडी का जो रेट है उसमें अपने को आड़त नहीं देना पड़ता है आड़त जो किसान जो वेपारी आलू खरिदता है उसको देना पड़ता है तो इसमें अपने को खर्चा लगता है खाली transportation का मरलब गाड़ी का किराया लगता है और अपना जो अलो अगर dump का आलो है तो इसमें जो बारदाना लगाते है या तो बारदाना पढ़ने के लिए जो लेबर का खर्चा होता है वही कर्चा होता है तो कुल मिला के 20 किलो के उपर 50 रुपया खर्चा लगता है तो अभी मान ले पुखरा जालो की बात करें तो पुखरा जालो शुरत मंडी में आज 170 रुपय से लेके 230 रुपय तक विक्री हुआ है उसमें से अगर 50 रुपया 20 किलो पर खर्चा काट भी ले तो जो खर्चा काटने के बाद जो रेट होता है वो है 120 से लेके 180 रुपया शुरत मंडी की बात करो आज की बात करो तो पुखरा जालो 120 से लेके 180 रुपया अपने वो रेट मिलता है बाजसालो की बात करें तो बाजसालो में 50 रुपिया खर्चा काटने के बाद 150 से लेके 220 रुपिय का अपने को भाव मिलता है ख्याती यालो की बात करें तो ख्याती यालो 50 रुपिया 10 किलो के खर्चा काटने के बाद 130 रुपिय का रेट मिलता है तो किसान भाईयों सुरत मंडी की आज की बात करें तो रेट अच्छे है और डिमांड भी जादा है रहीवार की छुटी होने के बाद भी जो मंडी में हालो की जो डिमांड है वो अच्छी है और उसका एक कारण यह भी है कि आज मंडी में आवक कम है सुरत मंडी की बात करें तो डेली ओन एवरेज साट से लेके सो गाड़ी तक इसका आवक होता है लेकिन आज 43 गाड़ी की आवक है और कल की जो साथ गाड़ी पेंडिंग थी उसको मिला के कुल 50 से 55 गाड़ी की आवक है मंडी में और 50 से 55 गाड़ी आने के बाद आज जो पूरा स्टोक है वो सायद क्लियर हो जाएगा ऐसा लगता है तो किसंत भाईयो अगर आपके पास डंप का आलू है और वेपारी सही रेट में नहीं मांग रहे हैं सही रेट आपको नहीं दे रहे हैं तो आप अपना खुद का बारदा ना परके ग्रेडिंग करके अच्छा आलो आलो का अच्छा ग्रेडिंग करके आप सुरत मंडी में ले जा सकते हैं लेकिन एक बात खास ध्यान रखें कि अपने आलो की कॉलेटी जरूर देखें फिर ऐसे मत सोचना कि यूटूब ने बताया था बरत वाईने के 180 र दाउन है तो रेट डाउन भी मिल सकते हैं अगर आपकी कॉलेटी सही है आलो की तो अच्छा ग्रेडिंग करके आप ले जा सकते हैं तो मंडी में अच्छा रेट मिलेंगे तो किसंद भायो यह बात ध्यान में रखके और अपना आलो का बेकी करने की कोशिश करें कल फिर मि आपका दिन सुबरे, जय जया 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 किसा